हलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू ग्लोबल आउनलाइन, दिस इस अंकीता सूथ, सो पेपर वन प्रेपरेशन में आज हम टीचिंग अप्टिट्यूड यूनिट स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें Important MCQs के साथ हम शुरू करेंगे ताकि आप सभी स्टुडेंट्स को पता चल जाए कि कैसे Questions एक्जामिनेशन में आते हैं, इस सेरीज के सबसे खास बात ये है कि हरे Question के Answers के साथ मैं आपको Important Explanation भी दूँगी ताकि Questions के साथ ही आपके सारे Concepts भी क्लियर होते रहें, तो इसी के साथ फिर आज के Session को शुरू करते हैं, Students Paper को Qualify करने के लिए ये बहुत जरूरी है कि आप सभी Examination के Level के हिसाब से तयारी करें, और इसके लिए Complete Course में लेकर आई हूँ, जहाँ पर Daily Live Lectures के साथ आपका पूरा सलेबस तो Cover होगी जाएगा, साथ ही Topic Wise MCQs और PYQs भी हम आपको देते हैं, Notes बनाने में बच्चों का बहुत समय बरबाद होता है, इसलिए आपको यहाँ पर हम PDF Notes देते हैं, जिसकी मदद से आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो, बिना अपना समय बरबाद किये, साथ ही Full syllabus mock test है, जो कि बहुत important है आपकी revision के लिए, और यह 5000 MCQ question bank में से मैं आपको guarantee देती हूँ, कि paper 1 में 50 में से 35 plus questions आपको यहाँ से जरूर देखने को मिलेंगे, new batch हमारा coming Monday से start होने वाला है, इस batch के लिए और पूरी information के लिए आप या तो given numbers पर contact कर सकते हैं, या फिर कुछ free content के लिए भी आप Global Online आपको डाउनलोड कर सकते हो, ताकि आपको पता चल जाए कि कैसा ये course है, और कैसे हम आपको services provide करवाते हैं, search bar में course को search कीजिए, content पर जाओगे तो English Hindi bilingual separate courses आपके सामने आ जाएंगे, जहांपर आपको unit wise folders मिल जाते हैं, इसका ये फाइदा है कि आप चाहो तो किसे भी unit में MCQs या theory के जरीए अपनी तयारी शुरू कर सकते हो, और यकीन रखिए ये बहुत important course है, जो कि आपको exam में बहुत अच्छा score करने में मदद कर सकता है, तो चलिए शुरू करते हैं, हमारा आज का पहला question है, यानि कि जो भी instructional aids होती है, निर्देश आत्मक सहायता होती है, वो एक teacher क्यों use करते हैं, options are to glorify the class, glorify का मतलब होता है किसी भी चीज़ को दिखने में या फिर उसकी importance को बढ़ाना, तो क्या class को अच्छा दिखने या class की importance को बढ़ाने के लिए इनको use किया जाता है, दूसरा option बोलता है attract the students, तो क्या एक teacher जो अपने efforts डालता है, वो एक student को attract करने के लिए डालता है, दीसरा option बोलता है clarify the concepts, यानि कि teacher जो कुछ भी class में पढ़ा रहे हैं, वो concept learner को अच्छे से समझ आ जाए, ये हमारा main objective होना चाहिए, तो next option है ensure discipline, यानि कि अपनी class में अनुशासन बनाए रखने के लिए teacher जो है, वो instructional aids का use करते हैं, ठीके तो एक बहुत ही easy question है, इसमें मैं आप लोगों को बता दूँ कि जितने भी options हैं, ये कही ना कही एक दूसरे से related है, तो सबसे पहले हम लोग इस question, इस option को eliminate कर देंगे, क्योंकि class में ठीके एक teacher है, एक student है, एक learner है, तो इनका main objective क्या होता है, कि teacher पढ़ाए, और जो भी पढ़ा रहे हैं, वो student accept करें, इसमें class को glorify करने से related कोई भी चीज़े important नहीं होती हैं, ठीके, और बाकी के तीन options है, और ये तीनों options जो है, इंटर related है, तो इसमें मैं आपको बता दूँ कि main concept जो होता है, teaching learning process में, वो होता है, कि किसी student के concepts को हम clarify करतें, that is option number 3, ठीके, and यहाँ पर option number 2 and 4 जो है इससे related है, कि अगर teacher अच्छे से पढ़ा रहे हैं, तो concept तो clear होंगे ही, साथ में students automatically attract हो जाएंगे teacher की और, and discipline भी class में अपने आप बन जाएगा, ठीके, next question है हमारे पास, which of the following set of statements reflects the basic characteristics of the teaching, यानि कि कौन-कौन से यहाँ पर कथन है, जो कि teaching के basic characteristics है, ठीके, बुन्यादी विशेश्टाएं है, पहला बोला गया है कि teaching जो है, वो training की तरह होती है, ठीके, क्या teaching और training में difference है, आप लोग फटा-फट से इस चीज़ को सोच सकते हो, हमने previous series में इसको discuss किया है, जहाँ पर हमने theory lectures देखे थे, ठीके, second option है, there is no difference between instruction and conditioning when we teach, ठीके, तो यहाँ पर बोलते हैं कि instruction और conditioning, यह दोनों concepts में बिल्कुल भी difference नहीं होता है, तीसरा option बोलता है कि teaching जो होती है, वो learning से related होती है, next option है, कि teaching एक task है, ठीके, teaching एक काम है, और जबकि learning को बोला गया है, यह एक उपलब्धी है, teaching को बोला जाता है कि information हम देते हैं आप लोगों को, ठीके, and यहां पर last option में बोला गया है, and एक person जो है वो पढ़ा सकता है, without learning taking place, यानि कि कोई सीखे भी न पढ़ा सकता है, तो क्या यह concept ठीक है या नहीं है, ठीके, तो सबसे पहले यहां पर आप लोगों को यह पता होना चाहिए कि teaching, training, instruction and conditioning, most important statements, क्या है, ठीके, तो पहले मैं आपको बता दूँ कि teaching क्या होता है, teaching is a process of educating a person with theoretical concepts, practical hand-on experiment, यानि कि teaching, एक student को, एक person को हम सिखाते हैं, कि इस काम को कैसे करना है, ठीके, training क्या होता है, training होता है, किसी organization में use किया जाता है, किसी person की skills, code, knowledge को, या फिर उनके attitude को development करने के लिए, ठीके, तो यहाँ पर बोला गया है, कि teaching और training same होता है, या नहीं होता है, ठीके, तो यह same नहीं होता है, यह बहुत different चीज़ें हैं, तो next आता है, हमारे पास instruction and conditioning, so instruction होता है, किसी को order देना एक तरह से, कि किसी को बताना कि किसी काम को हम कैसे करें, जैसे मैं आपको बोलूँगी कि आप लोग UGC net के लिए ऐसे ऐसे पढ़ सकते हो, मैं आपकी help नहीं करूँगी, सिरफ आपको बताऊंगी, that is called instruction, and conditioning होता है, modify करना किसी person के behavior को, ठीक है, इसको हम लोग behavioral process भी बोलते हैं, तो इधर बोला गया है कि इन दोनों में कोई भी difference नहीं होता, तो ये statement में बिल्कुल गलत है, ठीक है, next option है मारे पास, teaching जो है वो learning से related है, yes, ये concept बिल्कुल clear है, जो teaching है, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो आप लोग कुछ ना कुछ सीख रहे हो, ठीक है, आपको पढ़ाते हुए, मैं भी बहुत चीजें सीख रही हूँ, ठीक है, तो ये teaching और learning जो होती है, ये एक दूसरे से हमेशा related होती है, यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, option number one and two जो है, वो बिल्कुल हमने यहाँ पर remove कर देना है, ठीक है, one and two इसमें है, तो इसको भी हम eliminate कर देंगे, second option इसमें भी है, and first option इसमें भी है, ठीक है, so next up हम देखते है, teaching क्या है, एक काम है, ठीक है, जबकि जो learning है, यह एक achievement है, yes, ठीक है, teaching का मतलब होता है, information देना, ठीक है, teaching means giving information, yes, हम information देते हैं, one may teach without learning taking place, ठीक है, तो इसका right answer है हमारे पास, option number two, that is one, four and six, next question है हमारे पास, in the list given below, identify those key teaching behaviors which have been observed to be contributive to effectiveness, ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है, कि ऐसे कौन से मुख्य शिक्षन के विवहार हैं, जिनको हमें select करना है, जिनने effective teaching में योगदान करता के रूप में माना जाता है, ठीक है, तो कौन-कौन से है, जो कि contributive हैं, जिससे कि teaching को हम effective बना सकते हैं, प्रफावशाली बना सकते हैं, तो पहला है lesson clarity, यानि कि जो teacher है, वो जो पढ़ा रहे हैं, अगर उनको वो concept clear होगा, तभी teaching अच्छी होगी, ठीक है, दूसरा बोला चाता है, probing, probing का मतलब होता है, जांच करना, अगर हम किसी चीज़ की जांच परताल अच्छे से करते हैं, तो बोला चाता है, कि ये effectiveness होती है, ठीक है, next है teacher task orientation, ठीक है, teacher task orientation का मतलब होता है, कि जो भी teaching हम कर रहे हैं, teaching से related जो भी काम कर रहे हैं, उस पे focus करना, next होता है student success rate, कि जितने percent student pass होंगे, जितना वो score करेंगे, वहाँ से कहीं न कहीं हमारी teaching की जो effectiveness है, उसको हम लोग clear कर सकते हैं, उसको हम पता लगा सकते हैं, next option है instructional variety, कि अगर हम लोग तरह तरह की तरीकों से आपको पढ़ाने की कोशिश करें, जैसे आज मैं इस तरह से पढ़ा रही हूँ, हो सकता है कि कल मैं अपना method change करूँ, अगर मुझे लगता है कि यह method effective नहीं है, तो हम क्या करते हैं, अपने method को change करते हैं, that is called instructional variety, next option है using student idea, कि जितने भी students हैं, अगर वो हमें कोई idea देते हैं, कि मैं आप इस तरह से पढ़ाओ, तो अगर हम उनको use करते हैं, तो क्या यह contribution देता है, teaching को effective बनाने में या नहीं देता है, तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें, तो एक teacher को lesson की clarity भी होनी चाहिए, तीक है, teacher task orientation भी होना चाहिए, student success rate, अगर 90% student मेरे पास हो जाती है, इसका मतलब है कि मेरा teaching method बहुत ही अच्छा है, ठीक है, next है instructional variety, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम देखें, 1, 3, 4, and 5, ठीक है, तो 1, 3, 4, and 5, that is option number 3 is the right answer, next question is, the quality of teaching is reflected, ठीक है, तो यानि कि शिक्षन की जो गुनवत्ता होती है, वो reflected होती है, reflect होती है, किस तरह से, by the attendance of the student in the class, यानि कि क्लास में कितने students आ रहे हैं, अगर मालीजे, 10 में से 10 students आते हैं, तो क्या हम बोलेंगे कि teaching में जो करती हूँ, वो quality teaching है, दूसरा है, by the pass percentage of student, यानि कि कितने percent student pass हुए है, ये important है, दीसरा है, by the quality of questions asked by the students, यानि कि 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 क्वालिटी के किस level पे मैं आपको बढ़ा रही हूँ, वो important है, इसको बोला जाता है quality of teaching, next है, by the duration of silence maintained in the class, यानि कि class में कितनी शान्ती बनी रहती है, कितना मौन रहते हैं students, इससे क्या मेरी teaching के quality का पता चलता है, या नहीं चलता है, तो यहाँ पे अगर हम लोग ध्यान से देखें, तो सबसे जादे important concept यह होता है, कि teacher किस तरहा के questions पूछते हैं, यानि कि अगर teacher questions अच्छे पूछते हैं, इसका मतलब है कि उन्होंने पढ़ाया भी अच्छा होगा, ठीके, तभी यह जो teaching learning process होता है, इसको complete माना जाता है, ठीके, तभी teaching की quality को हम लोग effective मानते हैं, तो यहाँ पे right answer है हमारे पास, option number 3. यानि कि शिक्षन से related जो उसकी प्रकृती है और जो उसके उदेश्य है, वो statements हमें यहाँ पे select करनी है, तो first option है कि teaching और learning जो है, यह एक दूसरे से related होती है, एक दूसरे से समबंदिध होती है, दूसरा option बोलता है कि teaching और training में कोई भी difference नहीं होता, तो यह statement बिलकुल गलत है, teaching और training में बहुत जादा major differences होते हैं, ठीक है, next option है, concern of all teaching is to ensure some kind of transformation in students, यानि कि जो भी student होते हैं, अगर हम उनको कुछ पढ़ा रहे हैं, तो उनमें कुछ ना कुछ परिवर्तन जो है, वो जरूर होते हैं, अगर वो अच्छे से उस चीज़ को समझ रहे हैं, ठीक है, so next आता है हमारे पास, all good teaching is formally nature, यह बोलते हैं कि जो भी formal teaching होती है, सिर्फ वही अच्छी होती है, informal, यानि कि अनापचारिक teaching अच्छी नहीं होती है, तो यह statement तो बिलकुल गलत है, ठीक है, a teacher is a senior person, क्या teacher सिर्फ senior हो सकता है, junior भी हो सकते हैं, हम से छोटी उमर के लोगों से भी हम बहुत चीज़ें सीख सकते हैं, तो यह statement भी incorrect है, यहाँ पे बोला गया है कि teaching एक social act है, and learning जो है एक personal act है, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो यह क्या है, यह समाजिक कार्य है, and learning एक personal act क्यों बोला चाता है, क्योंकि आप लोग अपनी, आपकी अपनी capacity है, कि आप लोग कितना सीखना चाहते हो, कितनी आप लोग learning चाहते हो, that is learning is a personal act, ठीक है, so given questions में अगर हम लोग देखें, तो right answer है हमारे पास, option number A, option number C, and option number F, ठीक है, so A, C, F that is correct option है, हमारे पास option number 3, हमारा अगला question है, identify the teaching strategies which are employed during indirect instructions, ठीक है, so indirect instruction के थूँ कौन सी हम लोग strategies को employ कर सकते हैं, पहला है, emphasizing direct and indirect examplers, ठीक है, यानि कि प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष जो होता है, उन उधारनों के साथ, हम लोग बच्चे को उस concept को समझाने की कोशिश करें, अगला बोलता है, presenting the stimulus material, ठीक है, stimulus material क्या होते हैं, यह होते हैं, किसी भी तरह की emotion, characteristics, या फिर object से related, हम लोग उन चीज़ों को समझाने की अगर कोशिश करते हैं, नेक्स्ट आता है, inquiry-based question-answer session, ठीक है, कि पूछताच की तरीके के थ्रू हम लोग पढ़ा सकते हैं, नेक्स्ट है, presenting, asking and providing feedback, फीडबैक का मतलब होता है, कि उनका जो है, हम लोग ने दृष्टी कोण लेना है, हम कैसा पढ़ा रहे हैं, क्या students को वो चीज़े पसंद आ रहे हैं, या नहीं आ रहे हैं, that is called feedback, नेक्स्ट option है, promoting problem solving approach, ठीक है, यानि कि किस तरह से हम किसी समस्या का समाधान, समाधान निकाल सकते हैं, उस तरह से बच्चों को सिखाना, that is called promoting problem solving approach, ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, तो option number A ऐसा है, कि जिसमें हमें direct और indirect example दोनों ही देने चाहिए एक student को, ठीक है, कुछ एक student हो सकते हैं कि वो direct examples के थूँ समझे, कुछ हो सकते हैं कि indirect examples के थूँ समझे, तो यह option बिल्कुल correct है, second बोलता है कि stimulus, जरूरी नहीं है कि हर बार हम इस stimulus examples देने हैं, जरूरी नहीं है कि हर बार हम कुछ ना कुछ object या फिर कुछ ना कुछ emotion के थूँ स्टूडेंट को पढ़ाएं, next option आता है कि जो भी question answer session होते हैं, that is very important, ठीक है, next होता है presenting, asking, जरूरी नहीं है कि हर बार हम किसी चीज़ को present करें, ठीक हर बार student से कुछ पूछें और feedback दें, ठीक है, तो यह option भी बिल्कुल गलत है, promoting problem solving approach, ठीक है, इसका मतलब यह है कि students को हम लोगों इस तरह से promote करना है, कि वो समझ जाएं कि किस problem को कैसे हमें solve करना है, यह concept जो होता है, वो main concept होता है, teaching learning process में, ठीक है, तो exam में एक बार यह question directly पूछा गया था, कि promoting problem solving approach जो है, वो indirect instruction के through हम use कर सकते हैं, यह नहीं कर सकते हैं, ठीक है, तो इस तरह से भी options को आपने ध्यान में रखना है, और उन्हीं को गुमा कर बहुत पार questions पूछे जाते हैं, ठीक है, तो right answer है A, C and E, that is option number D is the right answer, next question is, from the following list of statements, select those which indicate the characteristics and basic requirement of teaching, यानि कि teaching कि जो भी basic जरूरते होती हैं और जो उसकी विशेशताएं होती हैं, हमें उनको select करना है, तो पहले में बोला चाता है कि teaching implies communication, ठीक है, तो यहाँ पर बोला चाता है कि teaching, यानि कि जब हम किसी को पढ़ा रही हैं तो उसमें बातशीत बहुत जरूरी है, yes, that is very true, ठी ठीक है, दूसरा option बोलता है कि teaching जो है किसी समान को बेचने के जैसी है, तो क्या आपको लगता है, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ, तो क्या आपको लग रहे है कि मैं आपको ये समान बेच रही हूँ, no, ये statement बिलकुल गलत है, ठीक है, next option है teaching means managing and monitoring, यानि कि कि किसी ची teaching implies influencing others, कि दूसरों को अगर हम लोग प्रभावित करते हैं, मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, मैं आप लोगों को motivate कर रही हूँ कि आप लोग net के बाद ये कर सकते हो, ये ये fields में जा सकते हो, ठीक है, तो ये मैं आपको influence कर रही हूँ, ठीक है, तो ये भी क्या है, बि out infrastructural support, यानि कि जब तक हमारे पास बुद्यादी धांचे का समर्थन नहीं होगा, तब तक शिक्षन नहीं हो सकता, तो ये statement तो बिलकुल गलत है, ठीक है, तो आप लोग डारेक्टी, अगर eliminate method हम बताते हैं, ठीक है, तो आप लोग इस option को, जो है, reject कर देते हैं, तो ये द and four, तो इस तरह से न, ये elimination method बहुत help करता है, इस तरह के questions में, जो आपको statement गलत लगती है, उन पे cancel कर दीजिए, and option से भी उसको remove कर दीजिए, ठीक है, तो last में directly आप लोग correct option पे पहुन जाओगे, next question is, which of the following is an essential quality of best teacher, तो एक best teacher कौन होते हैं, आप लोग इतने time से पढ़ रहे हो, तो आपके कोई न कोई favorite teacher, कोई न कोई best teacher होंगे, तो वो किस basis पे होते हैं, पहला है कि किसी teacher को अगर subject की बहुत जादा strong knowledge है, तो हम उसको best teacher मानेंगे, दूसरा है genuine interest in teaching, कि अगर teacher को सच में पढ़ाने में interest है, तो वो teacher दिखती सी बात है, बहुत अच्छा पढ़ाएंगे, ठीके, दीसरा option है language fluency, कि अगर कोई teacher की भाशा, उनका बोलने का तरीका बहुत अच्छा है, तो क्या वो teacher best teacher होंगे, next है good presentation, कि उनको पढ़ाने का knowledge नहीं है, लेकिन वो किसी चीज को इतने अच्छे तरीके से present करते हैं, कि students impressed हो जाते हैं, student उस चीज को समझ जाते हैं, तो ये चार options है, इन options में आप लोगों को सभी जो है लग रहे होंगे, कि yes ये भी हो सकता है, तो maximum student इस चीज में confused हो जाते हैं, तो ऐसे questions में आपको क्या करना है, आपको best concept को ढूणना है, चार पर right answer है हमारे पास, option number two, that is genuine interest in teaching, अगर teacher को माल लीजे कि subject का knowledge है, लेकिन वो पढ़ाने में interested नहीं है, उनको पढ़ाना आता ही नहीं है, तो क्या वो एक अच्छा teacher बन पाएगा, नहीं बन पाएंगे, ठीके, वैसे ही language उनकी बहुत अच्छी है, वो बहुत अच्छे से ब तो सबसे important चीज होती है, interest, आप लोग भी अगर देखिए, अगर आप में से सब को interest है teaching में, तब ही आप लोग आगे जाकर अच्छे teacher बन सकते हो, otherwise वो जबर्दस्ती का काम हो जाता है, जिसमें कोई भी successful नहीं हो सकता, next question is, the teacher should identify, dash and teach accordingly, तो teacher को सबसे पहले student में क्या चीज को identify करना चाहिए, किसी learner की economic condition, यानि कि उसके जो आर्थिक सिती है, financial condition जो है, क्या उस वो important है, individual differences among the students, individual differences क्या होते हैं, दो students है, दोनों में individual, दोनों अपने अपनी जगा पे अलग है, एक student अगर studies में अच्छा है, तो दूसरा students में भी dance में अच्छा हो सकता है, ठीक है, तो यह होते हैं individual differences, next है economic condition of parents, उनके parents की क्या आर्थिक सिती है, या फिर all of the above, तो किस basis पे teacher को, एक student को judge करना चाहिए, उसको पढ़ाना चाहिए, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, financially कोई कैसा भी हो, that is not important, उनके parents की economic condition is not important, तो यह जो है, अपने आप eliminate हो गया, right answer is option number 2, ठीक है, तो individual differences एक बहुत जादा important unit है, हमने एक बहुत important section है, हमने detail में इस चीज़ को discuss किया है, ठीक है, तो दो बच्चे है, एक studies में अच्छा है, एक dance में अच्छा है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, इन दोनों को compare नहीं कर सकते, यह teaching का basic rule होता है, तो maybe यह studies में आगे जाके कुछ बड़ा काम करें, डांस में आगे जाके कुछ बड़ा काम करें, ठीक है, तो दो students के बीच में differences होते हैं, and उन्हीं differences के according, एक teacher को उनको पढ़ाना चाहिए, उनको judge करना चाहिए, ठीक है, that is called individual differences among students, next question is, teacher's primary duty is, तो क्या होनी चाहिए, एक teacher की प्राथमिक करतव्य, to raise intellectual standards of the student, यानि कि उनकी बुद्धी, intelligence level को उनके increase करना, raise करना, दूसरा option है, to improve physical standards of the student, ठीक है, यानि कि उनकी शारिरिक मान को, physically एक student को जो अगर हम improve करते हैं, तो क्या एक teacher की primary duty वो होती है, दीसरा option बोला गया है, to help all round development of the students, कि हर एक field में, चाहे वो studies हो, dance हो, basic communication हो, किसी भी field में, अगर हम student की development करते हैं, क्या ये एक अच्छी teaching, क्या एक primary duty होती है teacher की, next option बोलता है, to give more and more homework to the students, ठीक है, तो जितना जादा, कई teachers ये होते हैं, कि जितना जादा हम students को homework देंगे, उतना अच्छा वो पढ़ेंगे, ठीक है, तो ये concept जो है, वो बिलकुल गलत होता है, तो यह यहां पे अगर आप लोग देखो, intellectual, सिर्फ intelligence level बढ़ाने से भी कुछ नहीं होता, overall development ज़रूरी होती है, ठीक है, तो यहां पे all-round development is very important, right answer is option number 3, so I hope you like this session, thank you so much for watching this video,